नमस्कार, TrinetraChuruUpdate लेकर हाजिर हूं मैं विनीता शर्मा और आप नियमित रूप से चूरू अपडेट देख सकते हैं शेखावाटी केबल नेटवर्क के चैनल नंबर एक सौ चौवन, हमारे यूट्यूब चैनल साथ ही फेसबुक पेज पे। और आइए नजर डालते हैं आज की अपडेट्स पर। सरदार शहर में आज नागरिकता संशोधन अधिनियम के समर्थन में सांसद राहुल कस्वां के नेतृत्व में भाजपा कार्यकर्ताओं ने मुख्य बाजार में जन जागरण अभियान चलाया, जिसमें सांसद राहुल कस्वां ने मुख्य बाजार में जनसंपर्क कर जनता को अधिनियम की जानकारी दी व पत्रक का वितरण किया। इस अवसर पर अभियान के तहसील संयोजक श्रीचंद सिद्ध, प्रधान सत्यनारायण सारण व नगर पालिका अध्यक्षा सुषमा पीचा सहित पार्टी के अनेक कार्यकर्ता उपस्थित थे।
इसी के तहत आज एक सांसद के रूप में हमने सरदार शहर में इसका शुरुआत करी है। आज हमारे जिले भर में पूरी पार्टी के सभी वरिष्ठ नेतागण इसका प्रचार करेंगे। हम जनता के बीच में बताना चाहते हैं कि जो नागरिकता संशोधन अधिनियम है ये एक आम हिंदुस्तानी के लिए बिल्कुल भी हानिकारक नहीं है। लोग इसको भड़का के राजनीति करना चाहते हैं। उसी के लिए हमने एक लीफलेट बनाई है ताकि पब्लिक एट लार्ज को पढ़ सके, समझ सके किस चीज़ के लिए है। पार्टीशन के बाद में पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए हुए हिंदू हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, जैन धर्म के लोग हैं, जो भी धर्म के लोग थे, जो उनकी जिनको प्रताड़ना मिली, उनको भारत सरकार ने एक नागरिकता देने का एक प्रपोजल दिया है। वो ऐसे लोग सालों साल से बेघर थे, उनको अपने राइट्स नहीं मिल रहे थे। आज पाकिस्तान में पच्चीस परसेंट की आबादी थी हिंदुओं की, जब देश पार्टीशन हुआ, आज दो परसेंट में सीमित हो गई। ये एक पॉजिटिव मूव है। लोगों ने इसका दुष्प्रचार करके लोगों को भरमाने का काम कर रहे हैं, भड़काने का काम कर रहे हैं। आज जो भी इस देश का नागरिक रहा है उसको कोई भी खतरा नहीं इस नियम से, इस अधिनियम से। सिर्फ उन लोगों को ही फ़ायदा मिलना है जो आज सालों साल से लटके हुए थे। तो हम इसी का प्रचार करने के लिए आम पब्लिक तक एक रैली के रूप में गए हैं। हर दुकान पर जाके हमने पर्चे बांटे हैं ताकि लोग पढ़ें, लोगों को इसके बारे में जानकारी मिल सके।
वहीं चूरू में भी आज भाजपा जिला अध्यक्ष पंकज गुप्ता के नेतृत्व में नागरिक संशोधन अधिनियम को लेकर जागरूकता अभियान चलाया गया, जिसमें शहर के मुख्य बाजारों में व्यापारियों से संवाद कर इस अधिनियम के महत्वपूर्ण बिंदुओं को समझाया गया। इस अवसर पर पार्टी के अनेक वरिष्ठ कार्यकर्ता भी मौजूद थे।
जो लोग अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से अल्पसंख्यक तकलीफ पाकर परेशान होकर भारत आए, उनको नागरिकता देने के संबंध में मोदी सरकार नागरिकता संशोधन अधिनियम लेकर के आई है। भारतीय जनता पार्टी आम जन से मिलकर के ये कानून देश के हित के अंदर है, ये सताए हुए लोगों के हित के अंदर है, ये मानवाधिकार के हित में है, ये समझाने के लिए भारतीय जनता पार्टी पूरे जिले के अंदर निकल गई।
हमारा केंद्रीय नेतृत्व है मोदी जी और अमित शाह के आदेश के ऊपर पूरे प्रदेश के अंदर आज नागरिक संशोधन अधिनियम के तहत जनसंपर्क किया जाएगा और अभी चूरू में जैसे जनसंपर्क अभियान शुरू कर दिया गया है।
ये अभियान है जनसंपर्क आज आप कहाँ से कहाँ तक करोगे?
अभी आज हम गोपालदास चौक से सुभाष चौक तक व्यापारी से जनसंपर्क करेंगे। उसके बाद हमारे कुछ कार्यकर्ता गली गली मोहल्ले मोहल्ले में जाकर अरे इसका प्रचार करेंगे।
राजकीय विधि महाविद्यालय में प्रवक्ता रहे स्वर्गीय प्रोफेसर महावीर सिंह यादव के जन्मदिन एवं नववर्ष के उपलक्ष्य में चूरू स्थित सिविल लाइंस में स्नेह मिलन का आयोजन किया गया। इस अवसर पर आर जी एस, ए पी पी, विधि अधिकारी, अधिवक्ता व विधि विद्यार्थियों ने प्रोफेसर यादव से जुड़े संस्मरण साझा किए और गीतों, कविताओं व संस्मरणों के जरिए उन्हें याद किया।
कहूँ कैसे हाल में अपना, लबों पर ताला लगा है। गुरु का संग मोहि मिलिया कोई बड़े भाग जागा।
वाले, मोटे पद वाले, प्रतिष्ठा वाले सब मिल गए, लेकिन गुरुजी जैसा व्यक्ति दोबारा नहीं मिला। एक निस्वार्थ भाव से एक बच्चा आपके पास आता है जिसकी कोई अप्रोच नहीं, कोई आपकी जाति का नहीं, कोई आपके धर्म का नहीं, और उसको ऊपर सब कुछ उसके ऊपर उड़ेल देना, ऐसे व्यक्ति बिरले होते हैं। और मैं मुझे तो दोबारा ऐसा बंदा लाइफ में कभी मिला नहीं। अब वो ऐसे एक अपनी छाप सी छोड़ के गए गुरुजी। जो लोग भी गुरुजी के साथ रहे हैं ना, केवल मात्र ये एल एल बी की क्लासेस वाले नहीं है, एल एल बी की क्लासेस के अलावा भी जो भी लोग गुरुजी से मिले ना, उनके अंदर तक जो भी गए हैं, उनके दिमाग में गुरुजी ने एक अटल छाप छोड़ दी अपनी।
प्रोफेसर यादव के चित्र पर पुष्प अर्पण के साथ ही शुरू हुए कार्यक्रम में वक्ताओं ने यादव के व्यक्तित्व एवं कृतित्व पर चर्चा करते हुए कहा कि उन्होंने अपने विद्यार्थियों को न केवल अपने विषय में पारंगत किया, अपितु उन्हें मनोवैज्ञानिक ढंग से ऐसा मजबूत बनाया कि जीवन के किसी भी संघर्ष और परिस्थिति में उनका मार्गदर्शन महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है।
नमस्कार। आज फिर हमारा वो दिन आ चुका है जिस पर हम हमारे गुरुजी महावीर सिंह जी यादव को याद करते हैं। एक नज़र दौड़ाएं तो यहाँ पर सेलेक्ट हुए न्यायिक अधिकारी, विधि अधिकारी यहाँ पर बहुत सारे मिलेंगे और ये वर्तमान भी हैं और भावी भी हैं। तो ये भावी जो हमारे विधि अधिकारी हैं, आज उनको आशीर्वाद जो है, आशीर्वाद पुंज के रूप में यहाँ पर कुछ लोग उपस्थित हैं, जिसमें चंद्रशेखर जी पारिक हमारे साथ हैं। आप अभी न्यायिक अधिकारी हैं चाकसू में। चंद्रशेखर जी, गुरुजी की कृपा जो है वो तो हमारे चूरू पर सभी लोगों पर है ही। आप पे एक हम लोग मानते हैं कि गुरुजी की कृपा आप पे बड़ी सीधी रही है और बहुत बड़ा ज्योतिपुंज आपके द्वारा जो है गुरुजी की कृपा का हमें मिलता है। क्या कहेंगे आज के दिन के बारे में और हमारे इन सभी जो गुरु भाई बहन हैं उनके लिए?
वही एक तरह का गेट टुगेदर है कि गुरुदेव से जुड़े हुए लोग यहाँ आए और अपने अपने अनुभव साझा करें और नए बच्चे हैं उनमें एक हमारे कल्चर का संचार हो कि किस तरह अपना मतलब रिजल्ट आ गया, अपनी नौकरी पे चले गए, उसके बाद भी इतनी ठंड में समय निकाल करके आ रहे हैं, क्या ऐसे प्रेम का तंतु है। कबीरदास जी ने जो कहा कि ढाई आखर प्रेम के पढ़े सो पंडित होए, उसमें वस्तुतः उसको देखने के लिए और बच्चों को दिखाने के लिए ये आयोजन करते हैं। और इस समय जो है हमारे जो चयनित बच्चे हैं, क्योंकि ये गुरुदेव के नाम पर ही धार्मिक संस्था के रूप में ही हमने एक प्रशिक्षण संस्थान है जहाँ लाके परीक्षाओं के लिए अध्ययन करवाया जाता है। बच्चे अपने स्तर पे मेहनत करते हैं, हमारी गाइडेंस रहती है। तो उसमें जिनका अच्छा परिणाम आया है वो बच्चे हैं, वो भी अपने अनुभव साझा करते हैं। और जो नए बच्चे हैं वो उनको देख करके कि जब हमारे बीच के ही लोग इतने बड़े पद को, मजिस्ट्रेट को, मजिस्ट्रेट जैसे पद को प्राप्त कर सकते हैं, तो इसलिए कोई विचित्र या कोई असंभव चीज़ नहीं है, ये दिखाने के लिए उनको बेहद नज़दीक से एक दूसरे से परिचय करवाया जाता है। और जो सीनियर भाई लोग हैं, बहनें हैं, वो भी आकर के अपना अनुभव साझा करते हैं। गुरुजी ने जो उनको नैतिक और धार्मिक और आध्यात्मिक और कानून संबंधी जो भी शिक्षाएं दी उनको आपस में साझा करते हैं। और मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा मनोज भाई का। वैसे ये गुरुदेव के शिष्य हैं और उनकी परंपरा को बढ़ाने में खुद तो सहयोग करते ही करते हैं, जबकि हर एक चीज़ को ये स्वयं प्रश्न करके निकलवाते निकलवा लेते हैं, जो शायद इनके प्रश्न के अभाव में हम नहीं बता पाते। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और हमारे ऐसे ही यहाँ पर जो आर जे एस और विधि अधिकारी जो हमारे सेलेक्ट होते हैं और उनके हर सिलेक्शन पे हमें एक इतना बढ़िया मोटिवेशन मिलता है, हमें लगता है कि हम आ, उस पेड़ की शाखा तक पहुंचने के लिए हमने एक पायदान जो है वो प्राप्त कर लिया है, जो वृक्ष बनने को तैयार है और पूरे राजस्थान को अपनी छाया से, विधि की छाया से फलीभूत करने को तैयार है। ऐसा ही विधि सत्संग, ऐसी ही शाखाएं हमारी तैयार होती जा रही है और बहुत आनंद का अनुभव होता है जब हमारे सेलेक्ट हुए हुए जो न्यायिक अधिकारी हमारे बीच में रहते हैं।
गुरु गोविंद सिंह जयंती के उपलक्ष्य में आज चूरू स्थित मुख्य गुरुद्वारे में शब्द कीर्तन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर ग्रंथी मुख्तियार सिंह ने कहा कि हमें गुरु गोविंद सिंह के बताए हुए मार्ग पर चलना चाहिए, हमें सर्व धर्म को साथ साथ मिलकर समाज सेवा करनी होगी। वहीं गुरुद्वारा में श्रद्धालुओं को लंगर में प्रसाद वितरित किया गया।
ਕਵਨ ਉਪਮਾ ਦੇਉ ਕਵਨ ਸੇਵਾ ਸਿਰਿਉ, ਏਕ ਮੁਖ ਰਸਨਾ ਰਸੋਂ ਜੁਗ ਜੋਰ ਕਰ। ਹੁਣ ਮਨ ਵਚਨ ਕਰਮ ਕਰ, ਹੁਣ ਮਨ ਵਚਨ ਕਰਮ ਜਾਨ, ਅਨੰਤ ਦੂਜਾ ਨ ਮਾਨ। ਨਾਮ ਸੋ ਅਪਾਰ ਸਾਰ, ਦੀਨੋ ਗੁਰ ਰਿੱਧ ਧਰ। ਨਲ ਕਵਿ ਪਾਰਸ ਪਰਸ ਕਰ ਕੰਚਨਾ ਹੋਈ ਚੰਦਨਾ, ਨਵਲ ਕਲ ਪਾਰਸ ਪਰਸ ਕਰ ਕੰਚਨਾ ਹੋਈ ਚੰਦਨਾ ਸੁਬਾਸ। ਜਾ ਸਿਮਰਤ ਅੰਤਰ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਦੁਆਰੇ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਹੀ ਨਿਵਾਰੇ।
वहीं सुजानगढ़ में भी गुरु गोविंद सिंह जयंती के अवसर पर सिंधी समुदाय द्वारा अरदास का आयोजन किया गया। सेवादार अशोक कुमार अजवानी ने बताया कि गुरु गोविंद सिंह जयंती पर गुरुवाणी, साध संगत और हरिनाम संकीर्तन का आयोजन किया गया। इस अवसर पर उपखंड अधिकारी रतन कुमार स्वामी सहित अनेक लोगों ने लंगर प्रसाद लिया। सिंधी नवयुवक मंडल के कार्यकर्ताओं ने आयोजन को सफल बनाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया।
आज सुबह साढ़े चार बजे से लेके गुरु महाराज का प्रकाश प्रकाश किया गया। साढ़े चार बजे बाद श्री टीकम बीनवाणी दर्शन के लिए आए। उसके बाद कथा कीर्तन पाठ, गुरु का पाठ, गुरु का जो सहज पाठ है वो, और दिन भर में गुरु का लंगर जो भी सभी धर्मों के लिए खुला है। कोई भी किसी भी सब एक पंक्ति में बैठ के गुरु के हुक्म द्वारा लंगर चालू किया गया है, पाठ किया गया, प्रसाद बांटा गया, गुरु महाराज की सेवा की गई। सारी संगत ने मिलके संगत की सेवा की। प्रकाश तेजस्वी और उनके सहयोगियों ने गुरु महाराज के यहाँ कथा कीर्तन किया।
जैसा कि आज सारा संसार में गुरु गोविंद सिंह जयंती का पर्व मनाया जा रहा है, उसी क्रम में सुजानगढ़ में हमारे यहाँ पर फतनदास बाबा के द्वारा शुरू की गई एक परंपरा जो विगत पचास वर्षों से पहले गांधी चौक में हुआ करती थी, अब इनके निवास स्थान पर गुरुद्वारा स्थापित हुआ है और यहाँ पे विभिन्न समुदाय के सभी जातियों के लोग आते हैं। हजारों की तादाद में लंगर होता है, सुबह प्रभात फेरी, उसके बाद में दिन भर सत्संग चलता रहता है। और आज उसी कार्यक्रम में सभी सिंधी समुदाय के लोग और सिख समुदाय के लोग गुरु गोविंद सिंह जयंती मनाने के लिए यहाँ पर हम लोग इकट्ठे हुए हैं।
चूरू के वार्ड नंबर छत्तीस में कमरे में सिगड़ी जलाकर सोना एक परिवार को भारी पड़ गया। जहरीले धुएं के कारण महिला सहित बच्चे बेहोश हो गए। इस दौरान मजदूरी पर गया पति वापस लौटा तो पत्नी व बच्चों को मूर्छित देखकर उसके होश उड़ गए। सूचना पर एम्बुलेंस से महिला सहित बच्चों के उपचार के लिए राजकीय डी बी अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने तुरंत उपचार देकर पीड़ितों को राहत पहुंचाई।
एक्चुअली वो रात को उनको भर्ती किया है वार्ड में, उनको उल्टी की और थोड़ी सी बेचैनी की शिकायत थी, उनको सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट दिया है। अब उनकी कंडीशन ठीक है, ऑब्जर्वेशन में रखा हुआ है। आज देखते हैं, अगर सब ठीक रहेगा तो फिर घर भेज देंगे।
तो बेहोश में।
वो बता रहे थे एक बंद कमरे में अंगीठी जला कर बैठ गए थे, इनकी मम्मी भी साथ थी और दो बच्चे ये भी थे साथ में। उसके बाद थोड़ी बार इनका दम घुटने लगा और इनको वोमिटिंग्स होने लगी, सिर दर्द भी होने लग गया। तो ये सारे सिम्टम्स कार्बन मोनोऑक्साइड गैस की इनहेलेशन से हो जाते हैं कई बार, तो उस हिसाब से उनको भर्ती किया। लेकिन अभी उनकी कोई चिंताजनक स्थिति नहीं, हालत बेहतर है और उनको रखा हुआ वार्ड में।
हमारा सभी दर्शकों से यही आग्रह है कि सर्दी से बचाव के लिए इस तरह के उपाय ना करें। दरअसल अंगीठी में इस्तेमाल किए जाने वाले कोयले या लकड़ी के जलने से कार्बन मोनोऑक्साइड के अलावा कई जहरीले गैसें निकलती है जो जानलेवा साबित होती है। ये गैसें न केवल शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा को कम कर देती है, बल्कि फेफड़ों में पहुंचकर उन्हें भी नुकसान पहुंचाती है। केंद्र सरकार द्वारा लागू नागरिकता संशोधन अधिनियम बिल को लेकर आज राजलदेसर में भाजपा नगर अध्यक्ष पवन बोथरा के नेतृत्व में एक जन जागरूकता अभियान चलाकर कस्बे के व्यापारियों को अधिनियम के महत्वपूर्ण बिंदुओं से अवगत करवाया गया। इस अवसर पर भाजपा के पूर्व जिला अध्यक्ष बसंत शर्मा सहित पार्टी के अनेक कार्यकर्ता मौजूद थे।
पूरे देश भर में जो नागरिकता संशोधन बिल मोदी सरकार लाई है, उसके समर्थन में हम ये जन जागरण कार्यक्रम रख रहे हैं। इसमें हमारे पूरे जिला अध्यक्ष श्री बसंत जी शर्मा हमारे साथ हैं और वो इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं। हम राजलदेसर के मुख्य बाजारों में और अन्य बस्तियों में जाकर लोगों को समझाएंगे कि जो मोदी जी कानून लाए हैं वो देश हित में है, किसी के विरुद्ध में नहीं है। कांग्रेस जो भ्रांति फैला रही है, दुष्प्रचार कर रही है कि ये मुसलमानों के विरोध में है, जबकि ये सभी के पक्ष में है, किसी के विरोध में नहीं है। इसी का जन जागरण करने के लिए हम भारतीय जनता पार्टी के समस्त कार्यकर्ता, चेयरमैन साहब और अन्य सभी कार्यकर्ता, हम सब राजलदेसर के लोगों को समझाने के लिए एकत्र हुए हैं।
सुजानगढ़ में भी आज नागरिकता संशोधन अधिनियम के प्रति आम जनता को जागरूक करने के उद्देश्य से भाजपा कार्यालय में बैठक आयोजित हुई। मंडल अध्यक्ष बुद्धि प्रकाश सोनी की अध्यक्षता में आयोजित बैठक को रतनगढ़ विधायक अभिनेश महर्षि, पूर्व मंत्री खेमाराम मेघवाल ने संबोधित किया।
तीन सौ सत्तर हटाने का काम किया। हम सब के आराध्य देव भगवान श्री राम का मंदिर बने, इस बात की बच्चे बच्चे के मन में भावना थी। सुप्रीम कोर्ट ने उस भावना को मद्देनजर रखते हुए फैसला दिया और जो भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व की और प्रत्येक आम आदमी की जो भावना थी उसके हिसाब से फैसला हुआ। अब कांग्रेस पार्टी और अन्य दल थे, उनको जमीन खिसकती हुई जब नजर आई, उसके बाद में हमने तमाम जो नागरिक संहिता की बात कही, इसके अंदर संशोधन किया गया और संशोधन होते ही इन्होंने देखा कि ये हमारे पूरा का पूरा मैदान ही हमारा साफ कर देंगे, तो इन्होंने कुछ भाइयों को बरगलाने का काम शुरू किया। अब जिन लोगों को बरगलाने का काम शुरू किया, यदि वो पढ़े लिखे लोग होते तब तो उनके समझ में पूरी बात आ जाती, क्योंकि हमने ये कानून के अंदर संशोधन किसी भी आदमी को यहाँ से भगाने के लिए नहीं किया है। हमने देश के अंदर जो विस्थापित लोग थे, जो बाहर से प्रताड़ित होकर के हमारे लोग आए हुए थे, उन प्रताड़ित लोगों को नागरिकता देने का काम करने का काम किया।
सुजानगढ़ के पुलिस थाने में गर्भवती महिला पर तेजाब फेंकने और मारपीट करने का मामला सामने आया है। विवाहिता के ससुर रामेश्वर लाल सोनी ने पुलिस को रिपोर्ट दी और मामला थाने में दर्ज करवाया। वहीं पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। बिसाऊ के पास मलसीसर मोड़ पर संतुलन बिगड़ने से आज एक बोलेरो गाड़ी पलट गई, जिसमें दो बच्चों सहित तीन महिलाएं व युवक घायल हो गए। सभी घायलों को चूरू के भर्ती अस्पताल में इलाज के लिए ले जाया गया। वहीं ड्राइवर गंभीर घायल होने के कारण उसे रेफर कर दिया गया। सभी घायल सरदार शहर के निवासी हैं।
सुबह तकरीबन नौ बजे के सुबह सरदार से मलसीसर जा रहे थे और ये मलसीसर के पास मोड़ है, इधर ये गाड़ी मोड़ के ऊपर अनियंत्रित हो गई, बैलेंस बिगड़ गया गाड़ी का और गाड़ी पलटा मार गई।
कौन सी गाड़ी थी?
बोलेरो गाड़ी थी और कुल पांच आदमी थे जिनमें दो जेंट्स और तीन लेडीज, एक एक बच्चा, सभी को चोट आई।
चोट कितनों आई है?
सादुलपुर के थान मठुई गांव के पास बीती रात ग्रामीणों ने एक गोवंश से भरी पिकअप को पकड़कर दस गोवंश को मुक्त करवाया। वहीं गो तस्कर वाहन को छोड़कर मौके से फरार हो गया।
ये गौ तस्कर थे, वैसे तो पता नहीं चला कहाँ का चला है, कहाँ के रहने वाले थे। गौ तस्करी करके ले जा रहे थे। फिर यहाँ गांव वाले खेतों में रुखाली करते हैं, उन वो आए, इनको बनी से गाँव लोड कर रहे थे ये। उसके बावजूद वो गांव वालों ने हल्ला मचाया तो इनको गाड़ी ऊपर चढ़ाने का प्रयास किया और एक गाड़ी इनके आगे पीछे और थी, उसको भी गाड़ी को पीछे चढ़ाने का कोशिश किया, आदमी के ऊपर मारने की कोशिश की और फिर ये गाड़ी एक्सीडेंट हो गई। एक्सीडेंट होने से यहाँ वो आदमी तो गए भाग और गाय रह गई। लगभग दस गौवंश थे, तस्करी करके ले जा रहे थे।
राजल देसर से पिछले चार महीने से लापता प्रेम रतन सोनी का आज तक कोई पता नहीं लग पाया है। इसी को लेकर आज स्वर्णकार समाज के अध्यक्ष गंगाराम सोनी के नेतृत्व में समाज के गणमान्य जनों ने थाना प्रभारी सुरेंद्र राणा को एक ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में मांग की गई कि जल्द से जल्द लापता प्रेम रतन सोनी की तलाश की जाए।
ये हमारे राजलदेसर के प्रेम रतन जी सोनी, पूनमचंद जी सोनी, जो पिछले चार सितंबर दो हज़ार उन्नीस से घर से दिल्ली जाने के लिए कह के निकले थे, जिनका अभी तक कोई अता पता नहीं है। जहाँ जाने के लिए कह के गए थे वहाँ पर वो पहुँचे नहीं, ऐसा हमने पता किया है। और इसकी एफ I R हमने दस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को कराई थी, लेकिन अभी तक इससे पर कोई कार्रवाई हुई नहीं है। तो हम मेट स्वर्णकार समिति है, पुलिस से ज्ञापित कर रहे हैं कि इनका पता लगा के समस्या का हल करें।
ये कोई एक यहाँ राजलदेसर के व्यक्ति है प्रेम रतन सोनी, वो पिछले चार महीनों से गुमशुदा है। उनकी तलाश बाबत स्वर्णकार समाज द्वारा एक ज्ञापन दिया गया, जल्दी से शीघ्र से शीघ्र उनकी तलाश के प्रयास किए जाए, उनकी तलाश की जाएगी।
गुरु गोविंद सिंह की जयंती के उपलक्ष्य में आज राजलदेसर के भरतिया इंटरनेशनल स्कूल में प्रधानाचार्य नौरतमल स्वामी के सानिध्य में पर्यावरण प्रेमी बाबूलाल तुनगरिया ने एक सौ इक्यावन पौधे लगाए। इस अवसर पर विद्यालय परिवार द्वारा तुनगरिया का आभार व्यक्त किया गया।
आज भरतिया इंटरनेशनल स्कूल राजलदेसर में गुरु नानक जयंती के उपलक्ष्य में बाबूलाल जी तुनगरिया पर्यावरण प्रेमी द्वारा ये पेड़ पौधे लगाए गए हैं, जिनमें राजस्थान का प्रमुख पौधा है हजारी गजरा फूल ये है यहाँ पे लगाए हैं इनके द्वारा। तो इनके द्वारा एक ये सराहनीय कार्य किया गया है। भरतिया इंटरनेशनल स्कूल परिवार द्वारा इनको बहुत बहुत बधाइयाँ और ये आगे ऐसे ही कार्य करते रहें।
रतनगढ़ के सेठ बंसीधर जालान राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में राष्ट्रीय सेवा योजना शिविर का समारोह पूर्वक समापन हुआ।
सी बी ओ लालचंद बलाई के मुख्य आतिथ्य व शिक्षाविद अंबिका प्रसाद हारित व ए सी बी ओ विक्रम सिंह चौहान के विशिष्ट आतिथ्य में आयोजित कार्यक्रम की अध्यक्षता पूर्व पालिका अध्यक्ष संतोष इंदौरिया ने की। मां सरस्वती के चित्र के समक्ष दीप प्रज्वलन व अतिथियों के स्वागत सत्कार के साथ शुरू हुए कार्यक्रम में अतिथियों ने छात्र छात्राओं को शिविर का महत्व बताते हुए शिविर में किए गए कार्यों को जीवन में समाहित करने की प्रेरणा दी।
कार्यक्रम है और इसमें आप जो लोग सेवा करते हैं, चाहे वो सफाई की हो, चाहे किसी वर्ल्ड खून देने की हो या कोई देश हित की काम हो, उस उसमें आपका बहुत योगदान रहता है। कल कन्हैयालाल जी को दो दिन पहले मेरे को बता रहे थे अशोक स्तंभ की आप लोगों ने वहाँ जो धरोहर है उसकी बहुत अच्छी सफाई की थी। मैं देख रहा था वहाँ खड़ा खड़ा, कन्हैयालाल जी वहीं थे, उन्होंने कहा देखो मैं देख रहा हूँ तो बस एन एस एस के जो छात्र उसमें भाग ले उन्होंने बहुत अच्छी सफाई की। और आप लोग इसी तरह से कैंप में देश की भावना के प्रति, समाज के प्रति आप सजग रहें।
बड़ौदा राजस्थान क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक क्षेत्रीय कार्यालय चूरू द्वारा बैंक के आठवें स्थापना दिवस पर एक निजी होटल में ग्राहक संगोष्ठी का आयोजन किया गया। क्षेत्रीय प्रबंधक जी एल मीणा ने अवगत करवाया कि एक जनवरी दो हज़ार तेरह को स्थापित बड़ौदा राजस्थान क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक राजस्थान के बाईस जिलों में कार्यरत है। हमारा बैंक उन्नत तकनीकी युक्त ग्राहक समर्पित बैंक है। इस अवसर पर बैंक प्रबंधक सुधाकर सहल ने बैंक की सुविधाओं व योजनाओं के बारे में उपभोक्ताओं को जानकारी प्रदान की।
आज बड़ौदा राजस्थान क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक क्षेत्रीय कार्यालय चूरू द्वारा बैंक के आठवें स्थापना सप्ताह समारोह के अंतर्गत ग्राहक संगोष्ठी का आयोजित किया गया, जिसमें मुख्य शाखा चूरू, रिको शाखा चूरू, शाखा रतन नगर के गणमान्य ग्राहकों ने भाग लिया। ग्राहकों को बैंक की विभिन्न योजनाओं के संबंध में विस्तृत जानकारी प्रदान की गई। अभी वर्तमान में हमारे बैंक द्वारा सरकारी और गैर सरकारी कर्मचारियों हेतु एक बचत खाते की नई विशेष योजना लागू की है, जिसे एस बी एक सौ ग्यारह, जिसमें निःशुल्क A T M, S M S charge सहित सभी चार्ज निःशुल्क रहेंगे, जिसमें कोई प्रकार का चार्ज नहीं होगा। और साथ ही इकतीस जनवरी तक खाते खुलाने वाले व्यक्तियों को पाँच लाख का दुर्घटना बीमा कवर मुफ्त में दिया जाएगा। इसी के साथ साथ अन्य विभिन्न जो ऋण योजनाएं हैं उसमें पचास एवं सौ प्रतिशत प्रोबेशन प्रभार में छूट प्रदान की गई है। धन्यवाद।
पुलिस महानिदेशक जयपुर एवं पुलिस अधीक्षक चूरू की प्रेरणा से लायंस क्लब रतनगढ़ वेस्ट के तत्वाधान में पुलिस उप अधीक्षक प्यारेलाल मीणा, थाना अधिकारी भूपेंद्र सोनी द्वारा कस्बे में कड़ाके की सर्दी को मद्देनजर रखते हुए झुग्गी झोपड़ी, फुटपाथ पर जीवन यापन करने वाले गरीब, असहाय, जरूरतमंद व्यक्तियों व महिलाओं व बच्चों को कंबल और स्वेटर वितरित किए गए। सुजानगढ़ के न्यायालय परिसर में आज तालुका विधि सेवा समिति के अध्यक्ष रामपाल जाट व न्यायाधीश व न्यायिक मजिस्ट्रेट विनय कुमार सोलंकी ने बालिका दिवस के उपलक्ष्य पर एक मोबाइल वैन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस वैन के माध्यम से बाल विवाह रोकथाम व इसकी जागरूकता हेतु अभियान चलाकर लोगों को संदेश दिया जाएगा। यह था आज का चूरू अपडेट और अब चलते चलते देखते हैं मंगल सिंह महिला का कैरिकेचर।
कल फिर हाजिर होंगे नई अपडेट के साथ। अब दीजिए इजाजत, नमस्कार।